बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर saba zartash Bukhari, एक दफ़ा फिर आपके साथ। उम्मीद है मेरी यूट्यूब फैमिली सारी ठीक ठाक होगी और अल्लाह आपको खैर खैरियत से रखे और हर बला और हर आफत से बचाए। तो आजकल सबसे कॉमन सिम्टम, मतलब जो मैं इंसिडेंटली भी देख रही होती हूँ और वैसे भी देख रही होती हूँ, वो है जिगर पे चर्बी यानी fatty liver. हम टेस्ट किसी और चीज़ के लिए करवाते हैं और अल्टीमेटली पता चलता है कि जी ये अंडरलाइंग एक fatty liver एक और चीज़ है जो सामने आ गई है। fatty liver क्या होता है, fatty liver क्यों होता है, fatty liver किन को होता है, fatty liver की अलामात क्या है और fatty liver को कैसे ठीक किया जा सकता है, इन सब चीज़ों पे आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें और फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर दें। तो जनाब सबसे पहले हम चलते हैं कि fatty liver क्या होता है। fatty liver का मतलब ये है कि जिगर पे एक मुकर्ररा, हमारे जिस्म में चिकनाई है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन बाज़ औक़ात चिकनाई की मिकदार जो है वो इतनी बढ़ जाती है कि लिवर के ऊपर लेयर्स की फॉर्म में और उसके यानी अंदर जो पैरेन्काइमा यानी जो फंक्शनल यूनिट्स हैं वहाँ पे जमा होना शुरू हो जाती है, जिसको हम कहते हैं कि ये fatty liver है। उसमें नोड्यूलैरिटी भी आ जाती है, ऊपर कैप्सूल के ऊपर भी जो है चर्बी आ सकती है। ये सारी चीज़ें जो हैं fatty liver में आती हैं। अब है कि उसमें क्या होता है, उसमें ये बाज़ औक़ात होता है कि दाहिनी साइड के ऊपर पसलियों के नीचे दबाव की शिकायत महसूस होना शुरू हो जाती है, पेट फूलना शुरू हो जाता है, बाज़ लोगों को इंडाइजेशन की शिकायत हो जाती है। चीज़ें सब में नहीं होती, कुछ में तो ये सिर्फ ऐसे ही पता चलता है कि जब आप टेस्ट कराते हैं तो पता चलता है कि fatty liver है, उन्हें पता ही नहीं चलता कि ऐसी कोई चीज़ है। उसके अलावा जब एडवांस फॉर्म होती हैं कि उनमें पता चलता है कि आप जब लिवर सख्त होना शुरू होता है तो सिम्टम्स आते हैं। अब हम चलते हैं इसकी वजूहात की तरफ कि क्या क्या होता है। हमारे यहाँ सबसे बड़ी चीज़ जो है वो ये है कि अनहेल्दी लाइफस्टाइल। सबसे बड़ी वजह इसकी ये है कि आपका लाइफस्टाइल हेल्दी नहीं है और जिसकी वजह से जो है आपकी खुराक अच्छी नहीं है। आप खाना बहुत महंगा खाते हैं बट ज़रूरी नहीं कि आप खाना अच्छा खाएं। महंगे खाने से मुराद अच्छा खाना नहीं होता। आप बेकरी आइटम्स यूज़ करते हैं, आप बहुत ज़्यादा जो है वो बाहर के खाने जंक फूड्स की तरफ जाते हैं, आप बहुत ज़्यादा होटलिंग करते हैं, ये तमाम चीज़ें fatty liver की तरफ लेके जाती हैं। अल्कोहल का इस्तेमाल इसकी एक रीज़न है। बहुत ज़्यादा फिज़ी ड्रिंक्स यानी कि जो कार्बोनेटेड वाटर्स होते हैं यानी कि बॉटल्स का इस्तेमाल जो है वो आपको fatty liver की तरफ लेके जाता है। अगर आपको अंडरलाइंग डायबिटीज़ है तो आपके इंक्रीज चांसेस हैं। आप ओबेसिटी OSAS का शिकार हैं तो आपके जो है चांसेस ज़्यादा हैं। हाइपोथायराइडिज्म में इसके चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। PCOS के साथ इसकी बहुत गहरी एसोसिएशन है। जिन लोगों को PCOS का वेट गेन का मसला होता है उनमें एक चीज़ fatty liver होती है। इससे इंसुलिन रेजिस्टेंस में फ़र्क पड़ता है और वाइस वर्सा आप या तो शुगर की तरफ चले जाते हैं और या फिर शुगर की वजह से आप fatty liver की तरफ चले जाते हैं। अल्कोहल एक आम जो है आजकल मतलब देखने में आता है कि मतलब बहुत फ्रीक्वेंटली लोग यूज़ कर रहे होते हैं।
तो ये कोई स्टेटस सिंबल नहीं है, it ultimately turn out to be liver damage, ठीक है। तो अपने जिगर को बचाने के लिए आपको इससे अवॉइड करना है। दूसरी चीज़ एक सोजिश की किस्म होती है जिसको नॉन अल्कोहलिक स्टीएटोहेपेटाइटिस कहते हैं। उसमें अल्कोहल नहीं होती, लेकिन किसी भी वजह से जिगर में सोजिश हो तो वो भी एक रीज़न हो जाती है fatty liver की। तो ये सारी चीज़ें थी जिनमें मेन चीज़ खुराक है। अब हम आते हैं कि इसमें होता क्या है। अगर जिगर सख्त नहीं है, यानी सख्ती की तरफ नहीं गया, सिरोसिस नहीं हुआ और श्रिंकेज नहीं है, तो बहुत सारे लोगों को सिम्टम कोई नहीं होते। सिम्टम्स क्या आ सकते हैं? जैसे कि हमने क्रॉनिक लिवर डिजीज़ के लिए डिस्कस किया था कि आपको दाईं साइड के ऊपर भारीपन, बोझ महसूस हो सकता है, आपके अंदर जो है बहुत ज़्यादा पेट फूलना शुरू हो सकता है, खुदा ना खास्ता पेट में पानी की शिकायत आ सकती है। किसी वार्ड पे अगर ये एडवांस डिजीज़ हो जाए और सिरोसिस की तरफ चले जाए और पोर्टल हाइपरटेंशन, जिसको हम तिल्ली का बढ़ना कहते हैं, और गले की खून की नालियों का फूल जाना होता है जिससे खुराक की नाली से कभी कभार खून आ जाता है, तो ये एक एक्सट्रीम फॉर्म है जो हो सकती है। रिवर्सल कैसे करना है? सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपने वेट रिडक्शन करना है। अगर आप ओवर वेट हैं, ओबीज़ की किसी भी कैटेगरी में आते हैं, तो सबसे पहले अपना वेट कम कीजिए। अगर आप शुगर या ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो अपनी बीमारी को कंट्रोल रखिए। अगर आप कंट्रोल नहीं रखते हैं तो उस सूरत में जो है ये मर्ज़ बढ़ेगा और अल्टीमेटली किसी न किसी सूरत में आपको नुकसान देगा। उसके साथ हेल्दी लाइफस्टाइल, ऑयल मतलब जो है उसका इस्तेमाल कम से कम, फैटी फूड्स का इस्तेमाल कम से कम, जंक फूड्स कम से कम, बाहर होटलिंग कम से कम, इन तमाम चीज़ों पे अपना अमल करेंगे तो आपका fatty liver रिवर्स होना शुरू हो जाएगा। फिजी ड्रिंक्स यूज़ नहीं करने हैं, आपने घर का बना हुआ सादा खाना जो है वो खाना है। एक बड़ी चीज़ जो ये होती है वो होती है कि जी सालन में तरी का ना हो तो जी सालन अच्छा नहीं लगता। इस बात को समझें कि अच्छा लगने से ज़्यादा इस बात पे अहमियत है कि उसका टेस्ट अगर अच्छा है और प्रेजेंटेबल है तो आप उसको खा लें, बजाय इसके कि आप ऊपर से जो ऑयल डाल डाल के खा रहे हैं ये सारी चीज़ें आपको नुकसान देंगी। अगर आप ऑलरेडी निहारी पाव और इस किस्म की चीज़ें खाते हैं तो उसके ऊपर एक्स्ट्रा तरी ने तो फिर आपको fatty liver की तरफ लेके जाना है। तो खानों में कम से कम ऑयल का इस्तेमाल करें, अच्छे ऑयल का इस्तेमाल करें। जो इकोनॉमिक हालात चल रहे हैं और जिस तरह है, मैं ये नहीं कहती आपको बहुत एक्सपेंसिव किस्म की चीज़ें इस्तेमाल करें, लेकिन आप जो भी खाना इस्तेमाल करें उसमें ऑयल की मिकदार, आप अच्छा ऑयल ले लें, कम यूज़ कर लें, ठीक है। आप बहुत थोड़े ऑयल में खाना बनाएं, इतना जितना सिर्फ एक खाने को टेस्ट देने के लिए काफ़ी होता है, उसके ऊपर तैराने की ज़रूरत नहीं है। देसी घी बहुत अच्छा है, अगर आपको खालिस मिल जाए तो बहुत थोड़ी मिकदार में अगर आप वो यूज़ करते हैं तो वो बहुत अच्छा है। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल जो है वो आपके लिए बहुत अच्छा है। लीफी वेजिटेबल्स जितनी खा सकते हैं खाएं। फ्रूट्स की कंजप्शन डे टाइम में अगर आप कर सकते हैं तो वो कीजिए। जूसेस का इस्तेमाल कम से कम रखें।
फ़ाइबर का इस्तेमाल ज़्यादा कीजिए, दालों का इस्तेमाल मुनासिब रखें, गोश्त का इस्तेमाल मीडियम टू मिनिमम रखिए। अगर आप ये सारी चीज़ों के ऊपर रहते हैं तो आपका fatty liver जो है वो आगे प्रोग्रेस नहीं करता और रिवर्स होना शुरू हो जाता है। सबसे बड़ा गोल एक्सरसाइज है और उसके साथ वेट रिडक्शन है। अगर आप अपने खाने को एक एतदाल में ले आते हैं कि आपकी एक प्लेट है, प्लेट में आपने हाफ डिवाइड करना है और उसको आपने सैलेड से फिल करना है। उसके बाद जो मैं कहती हूँ कि आधा पोर्शन जो है आपका वो उसमें रोटी या चावल रखिए और बाकी आधे पोर्शन में गोश्त या दाल जो भी आपने रखनी है सब्ज़ी वो रखें। इस तरह पोर्शन बना के अगर आप खाना खाते हैं तो आपकी मील की रिक्वायरमेंट्स भी पूरी होती हैं और आपका वेट गेन भी नहीं होता। तो ये थी जनाब कुछ मेन मेन चीज़ें जो कि fatty liver के लिए चूँकि बहुत कॉमन मसला है, मैंने आपको बता दी। कोई सवाल हो, कोई क्यूरीज़ हो, आप पूछना चाहें तो कमेंट करके तो मुझे जो है वो ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो बहुत सारी दुआओं के साथ अल्लाह हाफ़िज़।